जय हिंद बच्चों। बच्चों मैं अजय कुमार वाराणसी उत्तर प्रदेश से आपके अपने चैनल Nav shikshan पे स्वागत करता हूं। बच्चों आपको पता है इस समय मैं आपको सेट के पेपर सॉल्व करा रहा हूं, जो कि आपके Ntse जो एग्ज़ाम अब इस साल से होने की संभावना बढ़ गई है। सरकार द्वारा बताया गया कि हाँ होगा, नए कलेवर में नए चेंज होकर आ रहा है। ये क्लास टेंथ के बच्चे देंगे, ठीक है। और जो भी बच्चे इस समय मेरे साथ तैयारी कर रहे हैं, क्लास एट्थ के बच्चे जो पिछले साल थे, जो नौ में अब चले गए हैं, ठीक है, और जो दस में जाएंगे, ये बच्चों आपकी तैयारी बेकार नहीं जानी है। जिनका हो गया उनका भी, और जो जिनका नहीं हुआ है उनके लिए भी ये एग्ज़ाम काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें बच्चों पैसे बहुत अच्छे मिलते हैं। पहले देखिए बारह हज़ार ये बारह सौ पचास रुपये प्रत्येक महीना मिलता था, लेकिन अब इसको बढ़ाकर पाँच हज़ार की बात की जा रही है, तो पैसे बढ़ के आएंगे। कुछ बच्चों ने पूछा था कि सर पैसे कितने मिलेंगे, तो पैसे बच्चों पैसे की चिंता आप इसलिए मत कीजिए क्योंकि ये पैसे आपको दो साल नहीं मिलने, कई सालों तक मिलने, जब तक आप पीजी कर, कर, कर नहीं लेते तब तक आपको कई सालों, पाँच छः सात साल तक मिलने हैं। तो ये Ntse exam अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण ये है कि ऑल ओवर इंडिया कंपटीशन है, तो आपको तैयारी अभी से करनी होगी। जो बच्चे लगे रहेंगे, मुझे कंफर्म है कि उनको पैसे बहुत अच्छे खासे मिलते हैं, पीजी में तो बहुत ज़्यादा पैसे मिलते हैं, ठीक है। तो आप तैयारी जारी रखें। और जो बच्चे इस समय क्लास एट्थ में जस्ट गए हैं वो Nmms की परीक्षा देंगे, चाहे आप बच्चों जिस स्टेट के हों, तो आपको पैटर्न सेम है बच्चों, सेट के और मैट के नब्बे नब्बे प्रश्न आते हैं। और व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप कृपया उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। प्रधानमंत्री यशस्वी और श्रेष्ठा वालों के बच्चों के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है ये। और ये इसके मैं तीन वीडियोस ऑलरेडी बना चुका हूँ। आइए आज आगे के प्रश्नों को देखते हैं, और कमेंट में बच्चों जरूर लिखा कीजिए कि आपको वीडियो कैसा लगा, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। अब देखिए आपके सामने पहला प्रश्न है, इसमें आ, निम्न अम्लों में से कौन सा अम्ल अम्लों का राजा कहलाता है। सोचिए इसमें which is called the king of acids. Acids जो अम्ल होते हैं, एसिड्स होते हैं, उसका राजा कहा जाता है, क्योंकि बहुत ही घातक होता है, बहुत ही इससे नुकसान पहुंचता है, अगर छू जाए तो हाथ जल जाएगा। तो ये है आपका सल्फ्यूरिक एसिड, सल्फ्यूरिक अम्ल। अब बच्चों देखिए इसके साथ साथ आपको याद तो कर लीजिए सल्फ्यूरिक एसिड, इसका फॉर्मूला भी याद कीजिए। देखिए पिछले वाले वीडियो मैंने इस रिएक्शन को समझाया था और मैंने बताया भी था सल्फ्यूरिक एसिड के बारे में, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला है बच्चों H two S O four, ठीक है। तो ये इसका फॉर्मूला है, इसको आप याद कर लीजिएगा अलग से। अब देखिए क्वेश्चन नंबर हंड्रेड टेन है, उष्मीय मान किसी ईंधन की कितनी मात्रा के पूर्ण दहन से प्राप्त ऊष्मा ऊर्जा की मात्रा को कहते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बच्चों, ये डेफिनेशन से लिया गया है। तो ये है एक किलो, वन के जी, ठीक है। तो इसको आप ध्यान से नोट कर लीजिएगा। अब आइए क्वेश्चन नंबर हंड्रेड इलेवन है आपके सामने, एक धातु के अमलगम में दूसरा तत्व कौन सा होता है? ध्यान दीजिएगा, an amalgam of a metal has which other element. Amalgam हमेशा बच्चों याद रखिएगा, एक धातु होता है, एक मेटल होता है, ठीक है, साथ में उसके आपका मिला होता है मर्क्यूरी, ठीक है। मर्क्यूरी का सिंबल जो है एच जी होता है, मर्क्यूरी। मैं लिख भी दूं मर्क्यूरी। इसमें बच्चों मर्क्यूरी का इस्तेमाल आपको पता है कि जो थर्मामीटर होते हैं जिस पे आप टेम्परेचर नापते हैं, शीशे वाला होता है, उसमें मर्क्यूरी रहता है जो चमकता है, हम देखते हैं कि हमारा तापमान कितना हुआ है। अब तो डिजिटल वाले आ गए हैं, लेकिन पुराने थर्मामीटर अभी भी यूज़ होते हैं क्योंकि एकदम सटीक जानकारी देता है और मरकरी का इस्तेमाल वहाँ किया जाता है। अमालगम का भी इस्तेमाल होता है। अभी कई चीज़ें बताने में मिक्सअप हो जाएगा बच्चों, तो इतना ध्यान रखिएगा। मरकरी जो है मेटल के साथ जा, जा, साथ मिलाया जाता है, धातु के साथ मिलाया जाता है, तो उसका नाम हो जाता है अमलगम, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 112 है, जल गैस निम्न में से कौन सा मिश्रण है? देखिए काफ़ी बार आया हुआ है, प्रोड्यूसर गैस भी आता है, ठीक है। देखिए काफ़ी पुरा, जो पुराने बच्चे हैं और ज़रूर लिखें कि प्रोड्यूसर गैस का फॉर्मूला क्या है, ठीक है। तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, मुझे बताइएगा प्रोड्यूसर गैस का फॉर्मूला क्या है। तो यहाँ वाटर गैस भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट कर लीजिएगा। तो 112 का आंसर है बच्चों, कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस के मिक्सचर को जल गैस कहते हैं। Carbon monoxide plus H two, hydrogen को जल गैस कहा जाता है, वाटर गैस कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 113 है आपके सामने, वह न्यूनतम ताप जिस पर कोई पदार्थ जलने लगता है वह उसका क्या कहलाता है? देखिए आप देखते होंगे कोई कम ताप में आग लगाते हैं तो थोड़े में जल जाता है, कोई बहुत देर में जलता है, तो ऐसा क्यों है? ठीक है, तो वो होता है देखिए उसके तापमान पर निर्भर करता है कि उस तापमान को देखिए बच्चों कहते हैं हम लोग ज्वलन ताप, ठीक है। और इग्निशन टेम्परेचर, जब तक वो चीज़ जिसको जलाई जा रही है, ध्यान दीजिएगा, अपने इग्निशन टेम्परेचर पे नहीं पहुंच जाएगा, यानी कि ज्वलन ताप पर नहीं पहुंच जाएगा, तब तक वो पदार्थ, वो चीज़ जलेगी नहीं। तो इसको क्लियर कर लीजिएगा, डेफिनेशन का ही है, कई बार पूछा गया है, लेकिन जब इसी तरह से उल्टा पूछा जाता है तो हमें काफ़ी दिक्कत हो जाती है, ठीक है। तो 113 का आपका है 4 आंसर। अब देखिए इसमें है क्वेश्चन 114 है आपके सामने, किसी मादा जननांग में भ्रूण रोपित होता है, in which female reproductive organ does the embryo get embedded. काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये बच्चों, है गर्भाशय, यूट्रस। जब हम लोग बच्चे रहते हैं तो हम लोग, हम लोग अपने माँ के गर्भाशय में ही पलते हैं, यानी कि यूट्रस में पलते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। इससे काफ़ी इंपॉर्टेंट आते भी हैं बच्चों, समय समय पे मैंने बताया हुआ है, तो आप प्लेलिस्ट से जाकर उन वीडियोस को जरूर देख लीजिएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने डिस्कस किए हुए हैं पहले भी, ठीक है। क्वेश्चन 115 है आपके सामने, वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने से तापमान में वृद्धि होने का कारण डैश होता है। तो देखिए, आपको बताना चाहूँगा, हमारी ये पृथ्वी है, ठीक है, चारों तरफ एक वायुमंडल है, ठीक है, वायुमंडल है। और अगर CO2 की मात्रा बढ़ गई, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ गई, तो देखिए तापमान में वृद्धि हो रही है। देखिए कहा जा रहा है, आप लोग भी जानते होंगे, ऐसा भी सवाल बदल के आ सकता है कि भविष्य में मुंबई डूब जाएगा, इसका कारण क्या हो सकता है, ठीक है। तो उसमें आप याद रखिएगा कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा का बढ़ना, और दूसरा क्या है, ग्रीन हाउस इफेक्ट। इसको इंग्लिश में भी याद कीजिए और हिंदी वाले बच्चे, और हरित घर प्रभाव, क्योंकि कई बार हमारे इंग्लिश के ही टर्म्स आ जाते हैं जिससे आपको परेशानी हो सकती है। आप सोचेंगे अरे हमने तो हरित घर प्रभाव पढ़ा है, इसमें कौन सा होगा, इंग्लिश वाला समझ में नहीं आ रहा है, तो इसमें ग्रीन हाउस इफेक्ट आप इसको अलग से याद कर लीजिएगा। हो क्या रहा है बच्चों, हमारी पृथ्वी है, इसके चारों तरफ वायुमंडल है, CO2 जो है इसी में मात्रा बढ़ती जा रही है, CO2 heat को बाहर निकलने नहीं देता है, कैद करके रखता है। इससे क्या होता है, हमारे पृथ्वी का जो औसत तापमान है वो लगातार बढ़ रहा है। जो अंटार्कटिका में अंटार्कटिका में जो भी बर्फ जमी है वो सब पिघल रही हैं, और पिघलने से क्या हो रहा है, समुद्र का लेवल जो है बढ़ रहा है, तो मिट्टी को भाई ढकेगा ही ढकेगा, बाढ़ ऐसे ही ना आती है, ठीक है। तो यही एक कारण है, महत्वपूर्ण कारण है। तो आप समझ गए होंगे ये क्या, क्यों इसका ये उत्तर है, और इस पे कई प्रश्न बन सकते हैं अलग से। और क्वेश्चन नंबर 116 आपके सामने, उस पौरुष हार्मोन का नाम बताइए जो गौण लैंगिक लक्षणों के लिए जिम्मेदार है। Name the male hormone responsible for secondary sexual characters. इसमें देखिए सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स में जो गौण लैंगिक लक्षण है, बाल आ जाना, ठीक है, और कई बदलाव होते हैं, हाथों में बाल आना, ठीक है, कई चीज़ों में बदलाव आता है, हमारे शरीर के अंगों में भी बदलाव आता है। तो इसके लिए जो हार्मोन रेस्पॉन्सिबल है बच्चों वो है टेस्टोस्टेरोन, ठीक है, टेस्टोस्टेरोन इसका आंसर है। 116 का आपका है 4, ठीक है। अब इसमें देखिए क्वेश्चन नंबर 117 है। बच्चों कैसा लग रहा है आपको क्वेश्चन जरूर बताइएगा और नोट जरूर कीजिएगा, ये नहीं कि फिल्म की तरह आप वीडियो देख लिया, हाँ हमने समझ लिया, कॉपी बना के नोट जरूर कीजिएगा बच्चों। 117 है, मेढक में थायराइड द्वारा स्रावित हार्मोन थायरोक्सिन जो इसके लार्वा से वयस्क बनने में सहायक है, के लिए निम्न में से कौन सा तत्व आवश्यक है? देखिए हमारे शरीर के लिए भी सवाल कई बार आया हुआ है, और ये देखिए मेढक में भी उतना ही इम्पोर्टेंट है ये बच्चों, आयोडीन। हमें अगर आयोडीन की कमी हो जाए, नमक में बोलते हैं ना, आयोडीन युक्त नमक खाइए, ठीक है, तो अगर आयोडीन युक्त नमक हम लोग नहीं खाएंगे तो क्या हो जाएगा, घेंघा रोग हो जाएगा, यानी कि ग्वाइटर हो जाएगा, ठीक है। घेंघा हिंदी में लिख लीजिएगा, ग्वाइटर इंग्लिश में, ठीक है। तो ये रोग हो जाएगा। तो वही मेढक को भी अगर लार्वा से इसमें वयस्क बनना है तो उसको भी क्या चाहिए होता है, आयोडीन चाहिए होता है, ठीक है। तो बच्चों आज का वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। Thank you.